किसान भाइयों, आज आपको बताएँगे दीमक या फफूंद कैसे धान के खेत में या कोई सी प्लांट में आपका लग जाता है। ये लग के आपको प्लांट को ख़राब कर देता है। इसके उपाय भी बताएँगे और ये कैसे हटाया जा सकता है। मेरे चैनल पर पहले बार आए हैं तो नंबर वन किसान को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें, क्योंकि मैं ऐसा वीडियो बार बार लाता रहता हूँ और इस पर और भी वीडियो देख सकते हैं। बहुत सारे वीडियो मैंने बना दिया हूँ, आप वहाँ देख सकते हैं। धान के में फफूंद लग जाता है, वो भी खतरा होता है। उसके बाद दीमक लगता है। दीमक ऐसे तो किसान मित्र का मित्र होता है, इसलिए इसमें कोई भी पेस्टिसाइड का प्रयोग ना करें, क्योंकि वो पेस्टिसाइड के प्रयोग से ये दीमक मर जाएँगे। लेकिन ये किसान का मित्र बहुत अच्छा होता है। इसमें इसलिए लगता है जो धान से पहले कोई भी फसल जो हो उसका वो सड़ने लगता है और उस पर फफूंद लग जाता है। जैसे ही फफूंद उस पर आके बैठने लगता है तो दीमक उसमें आके उसे फफूंद को खाने के चक्कर में आपका प्लांट को भी काटने लगता है। जो धान या कोई भी फसल में आपको आराम से वो लग जाता है, जो कि आपके लिए कष्टदायक होता है। और इसके लिए आप स्प्रे जैसे ही करेंगे तो वो दीमक भी मर जाएगा और फफूंद फफूंद तो पहले मरेगा, उसके बाद दीमक भी मर जाएगा। जो दीमक किसानों का मित्र कीट होता है, इसलिए दीमक तो मरना ही नहीं चाहिए। और ये फफूंद लगता है तभी लगता है, उससे पहले तो नहीं लगता है। ये धान का आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है, लेकिन अगर उसके नीचे कोई प्लांट सड़ा हुआ हो या गोबर सड़ा हुआ गोबर वोबर मिल जाए तो वो जो आप पहले गोबर होता है वो रख दिया जाता है तो दीमक लग जाता है, जिसे प्लांट ख़राब कर देता है। इसलिए लोग पुराना गोबर को रखते हैं, एक साल पुराना या छः महीना पुराना। आप कहीं भी सड़ा हुआ गोबर ही रखें जो छः महीना या साल भर का हो गया हो, तब जाके, या वर्मी कंपोस्ट में भी लग जाता है। इसके लिए आपको उपाय होता है जो आज आपको उपाय बताएँगे। आपको पहले अगर फिटकरी का प्रयोग किए हुए हैं तो फिटकरी का प्रयोग कर दे। ऐसे लोग के दांत दर्द या कोई भी चीज़ कटा फटा में फिटकरी का लोग फफूंद नहीं लगने या घाव न होने के कारण लोग करते हैं, तो इसलिए आप फिटकरी का एक के जी फिटकरी प्रति एकड़ के हिसाब से एक के जी दे सकते हैं। एक के जी आपको एक एकड़ में बुकनी करके वो पंसारी की दुकान पे तीस से चालीस रुपये में मिल जाएगा। वो आप इसे फिटकरी को बुक के आप वो पानी में डाल दें, या जहाँ से पानी आ रहा है वहाँ फिटकरी का गोला रख दीजिएगा तो पानी के सहित पानी को साफ़ भी कर देगा, आयरन मुक्त कर देगा, जो कि आपके खेत के लिए बहुत लाभकारी होता है, क्योंकि फिटकरी से ही पानी साफ़ किया जाता है। बड़ा बड़ा टैंक में फिटकरी रख दिया जाता है, जिससे यहाँ अच्छा लगता है और पानी में कोई गंदगी नहीं पड़ता है। और उसके लिए आप फिटकरी का और हींग का भी प्रयोग कर सकते हैं। हींग आपको हींग के गंध से सभी फफूंद भाग जाएँगे और वो मर जाएँगे। इसके लिए हींग आपको दस ग्राम या बीस ग्राम आपको लेना होगा, जो कि आपको किसी भी पंसारी या कहीं पे स्टोर पे मिल जाएगा, जो कि आप वहाँ से ले सकते हैं। और वो प्रति एकड़ के हिसाब से दस ग्राम डाल दे। दस ग्राम का वही जो भी दाम आए हींग का हींग का छोटा सा पाउच आता है, जो कि वो बहुत थोड़ा महँगा मिलेगा, वो पचास या साठ रुपये में मिलेगा और वही आप डाल दें। जैसे ही डालिएगा यूरिया तो उसके बुक के और उसी पानी में मिला के और उसी पानी में जहाँ से पानी आ रहा है वहीं से आप डाल दीजिए। जैसे ही वो पूरा खेत में थोड़ा देर में फैल जाएगा और जैसे ही फैल जाएगा तो उसके बाद देखिए तुरंत ये आपका कीट, कीटाणु जो भी फंगस या कोई भी चीज़ हो वो मर जाएगा और जिससे आपका प्लांट हरा भरा होने लगेगा। और उसमें अगर ये सब प्रॉब्लम है तब, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं है। ऐसे मेरे वीडियो पर पहली बार आए हैं तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कर धन्यवाद।